नमस्कार, स्वागत है आप लोग का एक नए वीडियो में। मैं हूं श्रवण कुमार सागर और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Sagar coaching centre Bhagwanpur. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं sir cv raman talent search test in science 2023 sample question paper के बारे में। काफ़ी सारे छात्र कमेंट कर रहे थे कि सर इसका क्वेश्चन पेपर किस टाइप का रहेगा। तो देखिए, फाइनली ऑफिशियल वेबसाइट पर इसका Sample Questions Paper जारी हो चुका है। हमने पहले इसको डाउनलोड करके रखा है, तो आपको इस वीडियो में दिखाएंगे कि कैसा क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा जाएगा और साथ ही बताएंगे sir cv raman talent search test in science जो होने वाला है 2023 में, तो इसका Syllabus क्या रहने वाला है, कौन-कौन चैप्टर से आपको प्रश्न पूछा जाएगा, तो सारा जानकारी इस वीडियो में हम देने वाले हैं। तो अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं cv raman talent test जो 2023 में होने वाला है उसकी Syllabus की। तो Syllabus में आपको बिल्कुल स्पष्ट है नाम से ही कि यह साइंस का एग्ज़ाम है, तो इसमें देखिए इसके Syllabus में ही दिया हुआ है कि सारा क्वेश्चन आपको साइंस से ही पूछा जाएगा, तो आप साइंस की ही तैयारी कीजिए। और देख सकते हैं चैप्टर का नाम जैसे मोशन है, यानी गति, फोर्स हो गया, बल हो गया, pressure and laws of motion हो गया, तो ये सभी चैप्टर जो आप पढ़ पा रहे हैं, फ्रिक्शन हो गया, हीट एंड टेम्परेचर, इस तरह से मैटर इन सराउंडिंग्स, तो ये सभी साउंड, ये सभी चैप्टर जो आप साइंस में पढ़ते हैं तो इन सभी से आपको प्रश्न पूछा जाएगा। Pollution in air and water, electricity हो गया, एटम्स एंड, तो ये सारा जितना भी आप पढ़ पा रहे हैं, तो अगर आप चाहे तो इसका पीडीएफ आपको मिल सकता है, telegram group join कर लीजिएगा, हमारा लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, तो वहाँ से आप इसको ले सकते हैं, इसका पीडीएफ ले सकते हैं और समझ सकते हैं कि आपको कौन-कौन चैप्टर से पूछा जाएगा। और वैसे आप हमारे चैनल के माध्यम से तैयारी भी कर सकते हैं। शाम 7 बजे लाइव क्लास होती है, तो आप उसमें जुड़ करके तैयारी भी कर सकते हैं। तो ये देख लीजिए, इस तरह से आपको इन सभी चैप्टर से साइंस का क्वेश्चन पूछा जाएगा इसी एग्ज़ाम में। और यहाँ पे देख सकते हैं कुछ क्वेश्चन जो है दिया गया है, ये अलग से भी आपको पूछा जा सकता है, लॉजिकल रीजनिंग भी पूछा जा सकता है, यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं लॉजिकल रीजनिंग भी आपको कुछ पूछा जा सकता है साइंस के अलावे, ठीक है। Few questions will be based on the video of any day to day activity. तो यहाँ से a student need to watch the video first and then answer the question based on that. तो कुछ क्वेश्चन आपको एक्स्ट्रा अलग से भी पूछा जा सकता है, कुछ वीडियो दिखाया जाएगा और उसमें से क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो इस तरह से कुछ रीजनिंग भी हो सकते हैं, लॉजिकल रीजनिंग, और ज़्यादातर क्वेश्चन आपको साइंस के रहने वाले हैं, इस दिए गए Syllabus से स्पष्ट हो जाता है। चलिए अब आपको Sample Questions Paper दिखाते हैं कि किस टाइप का क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा।
तो देखिए ये है सिंपल क्वेश्चन पेपर जो आपको cv raman talent test exam में पूछा जाएगा। और देखिए इस तरह से आपको क्वेश्चन दिया रहेगा, अंग्रेजी में दिया रहेगा और हिंदी में भी दिया रहेगा, जैसा कि मैंने लाइव क्लास में बताया भी था आपको। तो यहाँ देखिए पूछा गया है ध्रुव तारा समानतः किस दिशा में देखा जाता है। तो काफ़ी इजी प्रश्न है। तो आप लोग जानते हैं कि ध्रुव तारा किधर आता है, उत्तर दिशा में देखा जाता है। ठीक है, तो ये सही आंसर है। तो आप देखिए किस टाइप का क्वेश्चन सब पूछा जाता है इस एग्जाम में। बाहर खिली धूप है और आप कमरे के अंदर है, कमरे के दीवार में बने एक छोटे सुराग छेद से धूप कमरे के अंदर आ रही है, आपको दिखाई देने वाली चीज़ है। प्रकाश धूलकण दोनों कोई नहीं। क्या हो जाएगा इसका आंसर? दोनों हो जाएगा, क्योंकि प्रकाश और धूलकण दोनों दिखाई देगा। तो इस टाइप के क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे। तो देख सकते हैं आप। तीसरा क्वेश्चन देखिए इस तरह से है। चलिए इसमें आपको क्वेश्चन दिखा देते हैं किस टाइप का पूछा जाएगा, और शाम सात बजे लाइव क्लास होती है तो उसमें बाकी डिटेल में बताया जाएगा। तो आप देख सकते हैं किस टाइप का क्वेश्चन आपको आने वाला है। तो आप इस टाइप के क्वेश्चन की तैयारी कर सकते हैं। साइंस का ज़्यादातर प्रश्न पूछा जाएगा, कुछ लॉजिकल रीजनिंग भी होंगे जैसा कि हमने syllabus में आपको बताया। तो यहाँ पे देख सकते हैं, देखिए किस तरह से पूछा गया, निम्नलिखित में किस गैस का इस्तेमाल गुब्बारे भरने में किया जाता है। ठीक है, तो कौन सा गैस भरते हैं गुब्बारा में, तो वहाँ पे दिया हुआ है संकेत, देख सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा अक्रिय गैस आयतन के हिसाब से वायुमंडल में सर्वाधिक प्रतिशत मात्रा में पाया जाता है। ठीक है, तो इस तरह से देखिए प्रश्न सब पूछा जाएगा। ठीक है, तो आपको समझ जाइए कि यहाँ पे जैसे देख कोशिका की ऊर्जा मुद्रा कहलाती है, तो इसको क्या बोलते हैं आप कमेंट करके बता सकते हैं, इसमें हम नहीं बताने वाले आंसर। निम्न में कौन सा एक अंडाकार जानवर नहीं है। चलिए, तो इस तरह से आपको क्वेश्चन सब पूछा जाने वाला है। कुछ लॉजिकल रीजनिंग इस तरह के हो सकते हैं। ठीक है, तो इस टाइप से आपको तैयारी करनी होगी। तो इस आधार पर आप समझ सकते हैं कि आपको एग्जाम में कैसा प्रश्न आने वाला है। तो आप बने रहेंगे हमारे चैनल पे, बाकी अगले वीडियो में बताएंगे।